हेलो एवरीवन, हेलो बच्चों, क्या हाल चाल आप लोगों के। आज बच्चे हम लोग PYQs करने वाले हैं मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Fluids के, mechanical properties of Fluids PYQs, ठीक है। स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, NEET 2022 का क्रैश कोर्स चल रहा है बच्चे Unacademy Plus प्लेटफॉर्म पर, टीम उम्मीद द्वारा। जिस बच्चे ने एनरोल नहीं किया है वो एनरोल कर ले, और जिन्होंने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है वो आनंद कोड यूज़ करके आनंद से सब्सक्रिप्शन ले ले, ठीक है। और टेलीग्राम ज्वाइन जरूर कर लें बच्चे, Anand Mani 001 Telegram address है बच्चे। यहाँ पर आपको सारे नोट्स, सारे डीपीपी, सारे लिंक्स, चाहे वो प्लस क्लासेस के हों चाहे यूट्यूब क्लासेस के हों, वो आपको इसी चैनल पर मिलेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें। <clears throat> सबसे पहला क्वेश्चन NEET 2017 का ये रहा। कैसे करेंगे इसको, एक बार आप यहाँ पे पॉज करके इसको अटेम्प्ट कर लीजिए, फिर मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताता हूँ। तो यहाँ पर देखिए बच्चे क्या कह रहा है ये, a U tube with both ends open to the atmosphere is partially filled with the water. Oil which is immiscible with the water is poured into one side until it's stand at a distance of 10 millimeters above the water level. ठीक है, other side. Meanwhile the water rises 65 millimeters from its original level. See the diagram, the density of the oil. तो आप लोगों ने क्वेश्चन ट्राई कर लिया होगा। अब देखिए बच्चे कैसे करना है इसको, मैं आपको बताऊं। इस डायग्राम को थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। आपको मैंने एक बात बताई थी फ्लूइड स्टैटिक्स के केस में, in fluid statics, in fluid statics, fluid statics में जब भी हम बात कर रहे हैं बच्चे, तो हम एक बात बोल सकते हैं कि same horizontal level in same liquid pressure is same. Same horizontal level पर सेम लिक्विड के अंदर सेम प्रेशर होता है। ये बातें आपको याद रखनी है। तीन सेम आ गए, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए फाइनल वाटर लेवल हमें यहाँ तक दिखा रखा है इसने, और ये रहा वाटर लेवल, ये पूरा का पूरा यहाँ तक ऑयल है, this is oil, this is oil, और ये पूरा हमारे पास वाटर है। तो आप देख सकते हो सेम हॉरिजॉन्टल लेवल और सेम लिक्विड के अंदर, जैसे वाटर ले लीजिए तो इस लेवल पे वाटर का प्रेशर आप सेम कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप प्रेशर लिखेंगे तो इस पॉइंट पे प्रेशर हो जाएगा P naught plus rho of water into G into H. देखो यहाँ पे कितना हो रहा है बच्चे, 65 प्लस 65 130 एम एम।
ये एम एम में दे रखा है, मैं ध्यान रखेंगे बच्चे, ठीक है। दूसरी जगह पे आप प्रेशर देखेंगे, इस जगह पे, इस जगह प्रेशर हो जाएगा P naught plus rho of oil into G. अब ये हाइट कितनी है बच्चे, आप देखो 65 प्लस 65 प्लस 10, टोटल हो गया 140 एम एम। तो ये सेम हॉरिजॉन्टल लेवल प्रेशर लिखा गया है। अरे आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूँ अपने आप को। हम्म। सेम हॉरिजॉन्टल लेवल प्रेशर लिखा गया है, तो यहाँ पे आप दोनों प्रेशर को सेम कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा बच्चे। P naught plus rho W G into one thirty is equals to P naught plus rho naught G into one forty. अब देखो पी नॉट से पी नॉट चला गया, अब देखिए आप जी से जी कट जाएगा और इस जीरो से जीरो कट जाएगा, तो रो नॉट हमारे पास आ गया rho W into thirteen by fourteen. अब रो डब्ल्यू की वैल्यू आप रख दीजिए thousand into thirteen by fourteen, ये आ जाएगा nine point something, thirteen by fourteen, तो आंसर हमारे पास हो जाएगा 928। क्लियर है क्या, समझ में आ गया सभी को? सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पर सेम लिक्विड के अंदर सेम प्रेशर करना था, दैट्स ऑल। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चे। ये वाला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, आप एक बार पॉज करके ट्राई कर सकते हैं, मैं स्टार्ट कर रहा हूं अब। Two non mixing liquids of a density rho and n rho where n is greater than 1, मतलब एक लिक्विड ज्यादा डेंस है, एक लिक्विड कम डेंस है, ठीक है, are put in a container. तो डेंसर लिक्विड नीचे होगा और जो लाइट लिक्विड है वो ऊपर होगा। डायग्राम बना लें अगर, तो इस तरीके का यहाँ पर कुछ सिनेरियो होगा। Let's say this is n rho and this is rho, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बच्चे। The height of each liquid is h, this is h and this is h. A solid cylinder of length L, density D is put in this container. Okay, the container floats with its axis vertical, ठीक है, and the length PL where P is less than 1 in a denser liquid, ठीक है। इस तरीके से कुछ कंटेनर बना लेते हैं बच्चे हम लोग। यहाँ पे है ये लेंथ PL, तो ये कितनी हो जाएगी, L minus PL। Total length L थी तो L माइनस PL हो जाएगी, ऊपर वाले लिक्विड में, नीचे वाले लिक्विड में PL हो जाएगी। डेंसिटी D निकालनी है, कितनी होगी, क्या बोलते हो बच्चे? हमें इसकी लेंथ भी गिवन नहीं है, आप इसको ऐसा भी मान सकते हैं। इसको डायग्राम क्लियर नहीं हो रहा हो, थोड़ा जूम करके बना देते हैं अपन, ऐसा बना देता हूँ मैं, This is P L and this is L minus P L, ठीक है। अब देखिए आप जो इसका वेट होगा, डेंसिटी निकालनी है हमें डी, तो इसका जो वेट होगा बच्चे, इसका क्रॉस सेक्शन एरिया ए मान लेते हैं हम लोग, तो इसका वेट हो जाएगा डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, मास हो गया into G. This is the weight, this is balanced by the force which will act from here, upward force. तो नेट फोर्स इसको अगर हम लगाएँ तो आप देख सकते हो आंसर तो बॉयंट फोर्स लगा के भी आ जाएगा इसका, ठीक है ना। तो बॉयंट फोर्स लगा देते हैं ऊपर की तरफ, तो रो लिक्विड में कितना एरिया है, L minus P L into G plus N rho में कितना है, N rho into A into P L into G, ठीक है। अब यहाँ से आप डी की वैल्यू निकाल दीजिए, आंसर आ जाएगा। ये आप ध्यान रखेंगे बच्चे, मैंने दोनों के वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस्ड के बराबर कर दिया है नीचे की तरफ एम जी, बट, बट आप ध्यान रखिए यहाँ पे आंसर तो आपका आ जाएगा मैथमेटिकली, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारे पास, बट जो एक्चुअल रीज़न है वो इसका ये है, जो ऊपर से जो प्रेशर लग रहा होगा, नीचे से जो प्रेशर लग रहा होगा, ये नेट प्रेशर एम जी को बैलेंस कर रहा होगा। न्यूटन्स लॉ लगा के हम लोग आंसर निकालें तो उससे भी सेम आंसर आएगा, but that is more technically correct, ठीक है। बट यहाँ पर हमने बॉयंट फोर्स लगा के आंसर निकाल दिया। यहाँ पे देखिए आप क्या क्या कट जाएगा, जी से ए एल कट जाएगा, ए कट जाएगा, एल कट जाएगा, जी कट जाएगा, ए कट जाएगा, एल कट जाएगा, जी कट जाएगा। तो यहाँ पे बचा डी, यहाँ पे बचेगा रो वन माइनस पी, ये वन टाइम चला गया है वन माइनस पी प्लस यहाँ बचेगा एन पी रो, ठीक है। तो ऑप्शन देखोगे यहाँ से अगर हमने रो कॉमन ले लिया तो ये हो जाएगा one minus P plus N P into rho. तो ऑप्शन आप देखोगे ये ऑप्शन कौन सा है बच्चे, बी ऑप्शन है ये, second option will be correct. तो इस तरीके से हमें ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। देखो समझ में आएगा। इसमें क्या कर रहे हैं हम, सिंपली बस फोर्सेस बैलेंस कर रहे हैं, ऊपर से फोर्स नीचे से फोर्स बराबर, काम खत्म। क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, क्लियर है क्या? इसका अगर एफबीडी बनाएं, ऊपर से भी फोर्स लगेगी कुछ ना कुछ पी वन ए, नीचे से फोर्स लगेगी पी टू ए और एम जी लग रहा होगा। तो टेक्निकली हमें न्यूटन्स लॉ लगा के सारे फोर्सेस बैलेंस करने चाहिए, बट हम उसको वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस से एम जी को बराबर कर दें तो भी आंसर हमारा आ जाएगा। क्लियर है क्या? एनी दर्द ग्लास एंड एनी शिकवास। ओके, यहाँ पर बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में, इसको भी ट्राई कर लीजिए आप एक बार।
The cylindrical tube of spray pump has a radius R, ठीक है, one end of which has n fine holes, n holes हो रहे हैं, ठीक है, of radius small r each. If the spray of the liquid in the tube is V, capital V speed दे रखी है ट्यूब के अंदर, the speed of the ejection of the liquid, equation of continuity आप लोगों को याद होनी चाहिए, equation of continuity, equation of continuity क्या कहती है? Equation of continuity, equation of continuity कहती है बच्चे A one V one is equal to A two V two. लगाओ आप लोग आंसर निकालो इसका फटाफट से, अपने आप निकालिए, वीडियो को रोक दीजिए, अपने आप निकालो। अब सॉल्व कर रहा हूं मैं, देखिए pi R square into capital V से जा रहा है। अब एरिया कितना हो गया? अब area small pi R square हो गया, बट एन एरियाज हैं क्योंकि एन होल्स हैं, तो वेलोसिटी we हो जाएगी। अब यहाँ पे आप देखिए पाई ने पाई को जान से मार दिया, तो वी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Capital V R square upon N R square. क्या ऑप्शन में है? Option D is correct. समझ गए क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है ये? A small hole of the area of cross section 2 mm square is present near the bottom of the fully filled open tank of height 2 meter. Bernoulli लगा के आपको ये बात पता है कि छोटा सा अगर होल है तो छोटे से एरिया में जो, जो वेलोसिटी होगी वो रूट टू जी एच होगी अगर एच हाइट तक लिक्विड भरा हुआ है तो। और अगर यहाँ पर आपको एरिया पता ही है तो जो रेट ऑफ फ्लो होगा that is area A into V, तो वॉल्यूम रेट ऑफ फ्लो, ये सब आपने क्लास में पढ़ा है, this is equals to area into velocity. ठीक है, एरिया कितना है बच्चे? Two M M square, that means two into ten to the power minus six हो जाएगा मीटर स्क्वायर में ये, इंटू वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? Root two G H, root two G की वैल्यू टेन ले लेते हैं हम लोग, हाँ दे भी रखिए टेन, इंटू एच दे रखा है टू मीटर। इसको सॉल्व कर लो बच्चे, इसको सॉल्व कर लोगे आपके पास आंसर आ जाएगा ये लगभग लगभग twelve point six into ten to the power minus six metre cube per second. This is a volume rate of flow. ठीक है, that means option B will be correct. Any दर्द गिलास एंड एनी शिकवास यहां तक देख लो बच्चे। आगे बढ़े, आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करिए आप लोग।
तो बच्चे यहाँ पर देखोगे आप क्या कह रहा है, विंड है 40 मीटर पर सेकंड्स पर ब्लो कर रही है, parallel to the roof. Let's say this is a roof, इसके पैरेलल 40 मीटर पर सेकंड से फ्लो कर रही है। The area of the cross section हमें गिवन है इस रूफ का, assuming the pressure inside the house atmospheric pressure P naught. तो ऊपर प्रेशर कितना हो जाएगा बच्चे, ऊपर प्रेशर हो जाएगा, अगर हम सेम हॉरिजॉन्टल लेवल भी मान लें तो minus half rho V square. ये अब मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। लेट से ऊपर का प्रेशर है पी वन, ठीक है, तो P one plus half rho V square is equals to P naught. यहाँ पे मैंने लगा दी बर्नौली थ्योरम, तो आप देखोगे पी वन आ जाएगा P naught minus half rho V square. तो ऊपर से जो प्रेशर लगेगा that is P one A, नीचे से जो प्रेशर लगेगा that is P naught A roof के ऊपर, ठीक है। तो नेट फोर्स जो हो जाएगी वो हम देखेंगे, the force exerted by the wind on the roof पूछा जा रहा है, तो निकाल सकते हैं P naught A minus P one A. ऊपर की तरफ फोर्स लगेगी बच्चे नेट, क्यों? क्योंकि ऊपर प्रेशर कम हो गया होगा, स्पीड ज़्यादा है तो प्रेशर कम हो गया होगा। तो आप देखो P naught A minus P one की वैल्यू कितनी है बच्चे, यहाँ से वैल्यू पुट कर देता हूँ मैं, P naught minus half rho V square into A. यहाँ से आप देखोगे half rho V square into A will be the answer. Half rho की वैल्यू कितनी है 1.2, वी की वैल्यू कितनी है 40, तो 40 का स्क्वायर इंटू ए की वैल्यू कितनी है 250। इसको सॉल्व कर लो बच्चे, आपके पास आंसर आ जाएगा 2.4 into ten to the power five newton. Clear है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करेंगे, इस वाले को रीड करिए, आपको एक बार खुद से करने की कोशिश कीजिए, पॉज करके भी आप ट्राई कर सकते हैं ताकि वीडियो में ज़्यादा लेंथी वीडियो ना बन जाए, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग पॉज कर लीजिए, फिर मैं वापस से स्टार्ट करूंगा, तो आप साथ के साथ देखते हुए चलिए किस तरीके से मैंने क्वेश्चन को अप्रोच किया है। A fluid is in streamline flow across a horizontal pipe. Horizontal pipe है सबसे पहली बात, of a variable area of cross section, ठीक है, ऐसा कुछ बना लीजिए इस तरीके से, वेरिएबल है cross section area. For which of the following statement is correct? The velocity is maximum at the narrowest, बिल्कुल सही बात है। यहाँ वेलोसिटी we one मान लीजिए, यहाँ वेलोसिटी we to मान लीजिए, जहाँ पे नैरो होगा वहाँ वेलोसिटी सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि A one V one is equals to A two V two होता है। तो प्रोडक्ट कांस्टेंट है एरिया इंटू वेलोसिटी का, तो जहाँ एरिया क्रॉस सेक्शन का ज़्यादा होगा वहाँ वेलोसिटी कम होगी, और जहाँ एरिया कम होगा वेलोसिटी ज़्यादा होगी। तो नैरोएस्ट पे एरिया कम हो गया तो वेलोसिटी ज़्यादा हो जाएगी, तो ऑप्शन ए तो बिल्कुल ठीक, सॉरी इतने बार तो ठीक है। इसके आगे कह रहा है pressure is Maximum at the widest part of the pipe. Horizontal है, that means potential energy gradient same आ जाएगा हमारे पास, पोटेंशियल हेड। तो हम लोग फॉर्मूला लगाएँ यहाँ पे, लेट से पी टू प्रेशर है, यहाँ पी वन प्रेशर है, तो P two plus rho g H वाला टर्म सेम रहेगा, लिख देता हूँ चलिए, half rho V two square equals to P one plus rho g H, यहाँ पर भी same, plus half rho V one square, rho g H से रो जी एच चला गया, तो P two plus half rho V two square is equals to P one plus half rho V one square. मतलब जहाँ पर वेलोसिटी ज़्यादा होगी वहाँ पर प्रेशर कम होगा। अभी पीछे हमने यूज़ भी की थी ये बात बर्नौली में, सबसे इंपॉर्टेंट बात हम आपको यही बताते हैं क्लास में भी कि जहाँ पे वेलोसिटी ज़्यादा होगी वहाँ प्रेशर कम होगा। तो वेलोसिटी नैरोअर में ज़्यादा है तो वाइडर में प्रेशर ज़्यादा होगा, तो pressure is maximum at the widest part of the pipe. तो ये ऑप्शन सही है। बाकी ऑप्शन देख लेंगे, प्रेशर आर मैक्सिमम नहीं, बाकी ऑप्शन हमारे इन्हीं कॉम्बिनेशन बना रखे हैं, तो एक ही कॉम्बिनेशन सही होगा जो कि ये ऑप्शन है। क्लियर है क्या? कोई भी दर्द गिला शिकवा आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Two small spherical metal balls having a equal masses, okay, are made up of material of density rho one and rho two. ये रो वन है और ये रो टू है। Rho one is equals to eight rho two भी हमें दे रखा है। Having the radii of one M M and यहाँ पर रेडियाई जो है that is two M M. They are made to fall vertically in a viscous medium whose coefficient of the viscosity is eta and whose density is 0.1 rho 2. ठीक है, लिक्विड की डेंसिटी हमें दे रखी है 0.1 rho 2. The ratio of their terminal velocity. Terminal velocity का फॉर्मूला सबको याद होना चाहिए बच्चे, उसी पर बेस्ड क्वेश्चन हमारे पास सबसे ज़्यादा आते हैं। तो two by nine R square into rho minus sigma into g upon eta, this is our formula, ये आपको याद होना चाहिए। अब दोनों के लिए आप यही वाले फॉर्मूले में वैल्यूज पुट कर देंगे। देखिए V T one by V T two करेंगे, दोनों का रेशियो लेंगे तो आप देखो क्या क्या चीज़ें कॉमन है, सिर्फ टू बाई नाइन कॉमन है और जी कॉमन है, ये तो कट जाएगा, तो सिर्फ यही बचेगा हमारे पास R one by R two का होल स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे ऊपर वन वाले की बात कर रहे हैं हम लोग, तो ये हो जाएगी Density rho one minus liquid की डेंसिटी हमें कितनी दे रखी है, point one rho two upon rho two minus point one rho two into sorry eta, eta भी कट जाएगा बच्चे, ईटा कॉमन रहेगा। तो this will gives you the answer. Values put कर दीजिए, वैल्यूज पुट करेंगे तो देखिए आंसर क्या आ जाएगा। आर वन की वैल्यू है वन बाई टू का होल स्क्वायर आ जाएगा। रो वन है एट रो टू के बराबर, और एट में से अगर पॉइंट वन चला गया तो बचेगा ये seven point nine rho two upon नीचे बचेगा ज़ीरो पॉइंट नाइन रो टू, तो रो टू से रो टू भी चला गया। अच्छा आपको दिख नहीं रहा होगा बच्चे, अभी देखिए, ठीक है। अब स्क्वायर कर देंगे वन बाई टू का तो फोर हो जाएगा और नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स चला जाएगा, तो ये आ जाएगा seventy nine by thirty six. That means option D will be correct. बस आपको टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला लगा देना है बच्चे, two by nine R square rho minus sigma g upon eta. ये फॉर्मूला अगर आपको याद होगा तो आप डायरेक्टली इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं बच्चे, ठीक है। आगे बढ़ूं मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, the small sphere of radius R falls from the rest in a viscous liquid. As a result heat is produced due to the viscous force. The rate of production of the heat, मतलब पावर की बात कर रहा है ये, when the sphere attains its terminal velocity. तो विस्कस फोर्स की वजह से अगर हमारे पास हीट आ रही है, एक बार ट्राई कर लो आप, इसको पॉज करके ट्राई कर लीजिए बच्चे, आप अपना अटेम्प्ट जरूर देख लिया करो, बिकॉज हमारा मोटिव क्या है, ये रिक-, ये सब चीज़ें करने का मोटिव क्या है, ये सब चीज़ें करने का मोटिव ये है कि हमने आपको जो पढ़ाया है आप उसको एक बार अप्लाई करके देखो। अब जहां मिस्टेक हो रही है आपसे, आप उस मिस्टेक को करेक्ट करो। सिर्फ ऐसा नहीं सही सही सॉल्यूशन देख रहे हैं बैठ के बढ़िया चल रहा है, ऐसे काम नहीं चलेगा बच्चे। आप अपनी मिस्टेक पर काम करना है तो सबसे पहले मिस्टेक करो तो सही, डेयर तो रखो मिस्टेक करने की। तो आप मिस्टेक करो, उसके बाद अपना करेक्शन देखो उसका कैसे होगा। तो फोर्स है six pi eta R V, ठीक है। अब पावर की बात करेंगे तो एफ डॉट वी हो जाएगा वो। तो यहाँ पर हम देखेंगे four six pi eta R V into V, तो ये हमारे पास six pi eta R V square हो जाएगा, ठीक है। कॉस जीरो वन ले लेंगे यहाँ पे, डॉट प्रोडक्ट हो जाएगा ना। तो आप देख सकते हो यहाँ पर पावर हो गई हमारे पास six pi eta R V. अब वो पूछ रहा है आर के साथ क्या रिलेशन है पावर का, सॉरी वी स्क्वायर। तो आप यहाँ पे देखो वी के अंदर भी आर आता है, तो six pi eta R V का फॉर्मूला आपको पता है two by nine R square rho minus sigma g upon eta का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे एक आर स्क्वायर है, एक और स्क्वायर हो जाएगा तो आर की पावर फोर चला जाएगा और एक और आर मल्टीप्लाई होगा, तो ये पावर जो है प्रोपोर्शनल आ जाएगी आर की पावर फाइव के। ऑप्शन में है क्या? C option will be correct.
इस तरीके से हमें ये क्वेश्चन करना था। एनी दर्द गिलास और शिकवाज, शिकवा नहीं किसी से, किसी से गिला नहीं। आगे बढ़े। A capillary tube of radius R is immersed in the water and the water rises in it to a height h. The masses of the water in the capillary is 5 gram. Another capillary tube of radius 2r is immersed in the water. The mass of the water that will rise in this tube is. Try करो बच्चे। देखो बच्चे डायग्राम बना लेंगे अगर हम लोग, लेट्स से कैपिलरी, थोड़ा डिटेल में समझा देता हूँ वैसे ही। यहाँ पे समझो अगर एच हाइट तक मेरा राइज भी हो गया लिक्विड, तो इसका एफबीडी बना लेते हैं लिक्विड का। ऊपर की तरफ सरफेस टेंशन वाली फोर्स लग रही होगी इस पर, लेट्स से कॉन्टैक्ट एंगल है मेरे पास थीटा। क्लियर है क्या? तो यहाँ पर आप देखो अगर इसकी रेडियस आर है तो T cos theta into two pi R, ये जो फोर्स लग रही होगी ऊपर की तरफ, इसने एम जी को बैलेंस किया होगा, क्लास में समझाया था ये आपको। तो यहाँ से आपको ये समझ में आएगा कि एम, अगर सारी चीज़ें कांस्टेंट कर दो, सब कुछ कांस्टेंट कर दो, तो M is proportional to the R, तो जो वो मास बैलेंस कर रहा है वो रेडियस ऑफ कैपिलरी के प्रोपोर्शनल आएगा। तो अगर आप कह रहे हो कि रेडियस ऑफ कैपिलरी को आपने डबल कर दिया है, ट्वाइस कर दिया है, तो जो मास है 5 ग्राम वो भी डबल हो जाएगा, दैट इज 10 ग्राम। ऑप्शन हो जाएगा सी, सिंपल। ठीक है, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। A soap bubble having a radius of 1 mm is blown from a detergent solution having a surface tension, this surface tension given है आपको, ठीक है। सोप बबल है, सोप बबल का एक्सेस प्रेशर फोर्टी बाई आर हो जाएगा, ठीक है ना, excess pressure. The pressure inside the soap bubble कितना हो जाएगा, P naught plus forty by R equals at the point Z naught below the free surface of the water. मतलब फ्री सरफेस होगा तो प्रेशर हो जाएगा rho g H Z naught, ये दोनों इक्वल कर दिए हमने, तो डेंसिटी तो जेड नॉट पूछा जा रहा है, जेड, बाकी सब वैल्यूज गिवन है। पी नॉट ने पी नॉट को मार दिया तो जेड नॉट की वैल्यू आ जाएगी four T by rho g R. Four T की वैल्यू कितनी है, two point five into ten to the power minus two, rho की वैल्यू है ten to the power three, g की वैल्यू टेन और आर की वैल्यू कहाँ गई, आर की वैल्यू है one M M, that means ten to power minus three. Solve कर लो, आंसर आ जाएगा आपके पास। एनी दर्द गिलास एंड शिकवाज, यहाँ से देखिए ये कट जाएगा, ये आ जाएगा टेन, टेन से टेन मर जाएगा, ये आ जाएगा ten to the power minus two metres, that means one centimetres. Option D will be correct. समझ में आ गया क्या बच्चे? कहीं पर भी कोई दर्द, गिला, शिकवा? आगे बढ़ें। आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं साथ के साथ, क्वेश्चन को रोको, अटेम्प्ट करो, फिर सॉल्यूशन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, करके देख लीजिए आप लोग एक बार अटेम्प्ट। यहाँ पे क्या कह रहा है, a rectangular film of a liquid is extended from this to this, if the work done is three into ten to the power minus four, the value of the surface tension of the liquid is. Okay, extend किया गया, इनिशियल एरिया कितना था, that means four into two centimetre square, that means eight centimetre square था, और फाइनली जो एरिया हुआ है वो five into four that is twenty centimetre square कर दिया गया है। तो वर्क डन कितना लगेगा, अच्छा वर्क डन दे रखा है three into ten to the power minus four joule. आप सरफेस टेंशन पूछी जा रही है, तो वर्क डन बच्चे टी इंटू डेल्टा ए के बराबर होगा। जो सरफेस एनर्जी में चेंज आया है उतना ही वर्क किया होगा आपने, एरिया बढ़ाया है तो सरफेस एनर्जी बढ़ी होगी, सरफेस एनर्जी जितनी बढ़ाई होगी उतना ही वर्क मिनिमम आपको करना पड़ा होगा। That means, uh, three into ten to the power minus four, twenty minus eight, ये सेंटीमीटर स्क्वायर में था तो into ten to power minus four और कर देंगे तो आंसर आ जाएगा बच्चे। क्लियर है क्या? एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, सरफेस टेंशन निकालनी थी हमें, ये सरफेस टेंशन दे रखी, वर्क नहीं सरफेस टेंशन निकालनी, डब्ल्यू अपॉन डेल्टा ए से। डब्ल्यू गिवन है हमें three into ten to the power minus four upon delta A कितना हो जाएगा, twenty minus eight into ten to power minus four, that is ten to power minus four से ten to power minus four गया, ये आ गया थ्री अपॉन ट्वेल्व। क्लियर है क्या? ठीक है, अब यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो एरिया है, क्योंकि हमें रेक्टेंगुलर फिल्म दे रखी है, रेक्टेंगुलर फिल्म की वजह से बच्चे ऊपर भी एरिया होगा नीचे भी एरिया होगा, तो जो भी डेल्टा ए होगा वो ट्वाइस लेना पड़ेगा आपको।
ट्वाइस क्यों लेना पड़ेगा? क्योंकि ऊपर का एरिया नीचे का एरिया दोनों तरफ रेक्टेंगुलर फिल्म के एरिया होगा। तो यहाँ पे आप जैसे ही इसको ट्वाइस कंसिडर करेंगे तो आपकी जो सरफेस टेंशन आ जाएगी वो आ जाएगी three by twenty four, that is one by eight times. Clear है? इसको सॉल्व कर लीजिए आप वन बाई एट को, तो आपके पास आंसर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन टू फाइव। वापस समझाऊं, वापस समझाऊं ये वाला क्वेश्चन, मैं देखो डायग्राम से समझा देता हूँ पूरा क्वेश्चन वापस से देख लो। इसमें क्या हो रहा है कि ये है हमारे पास रेक्टेंगुलर फिल्म, ऊपर एरिया ए, नीचे भी एरिया ए होगा। अब सबसे पहले इसने कहा सरफेस अगर एरिया चेंज करेंगे हम लोग तो ऊपर का सरफेस एरिया भी चेंज होगा A final minus A initial, और नीचे का भी चेंज होगा। तो जो टोटल चेंज इन एरिया होगा A dash that is two delta A. Clear है? तो वर्क डन हो जाएगा हमारे पास T into delta A dash, तो सरफेस टेंशन आ जाएगी W upon delta A dash. अब यहाँ पर हमें गिवन है three into ten to power minus four, और ये हो जाएगा टू टाइम्स डेल्टा ए हमारा कितना था twenty minus eight that is twelve into ten to power minus four. इसको सॉल्व कर लिया तो three by twenty four that is one by eight will be the answer. ठीक है, न्यूटन पर मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Three liquid of density rho one, rho two and rho three having the same values of the surface tension T rise to the same height in a three identical capillaries. Okay, identical capillaries हैं तो हाइट राइज कितना होता है बच्चे? यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं direct two T cos theta upon rho g R. Formula याद है सभी को? तो आप यहाँ पर देखो आइडेंटिकल कैपिलरीज हैं तो R will be same, surface tension will be same, नहीं हाँ surface tension will be same having the same value of surface tension. तो सरफेस टेंशन सेम है, आर सेम है, जी तो सेम होता ही है, टू तो सेम है ही है। तो हमारे पास जो एच बचा that is proportional to the cos theta upon rho. ठीक है, अब उसने बोल दिया है rise to the same height in the three identical capillaries, मतलब cos theta one upon rho one is equals to cos theta two upon rho two is equals to cos theta three upon rho three. तभी सेम हाइट तक राइज करेगा वो, क्योंकि इसी के प्रपोर्शन बाकी सारी चीज़ें तो कांस्टेंट है। इस पूरे एक्सप्रेशन के अंदर अगर ये भी सबका सेम हो जाए cos theta upon rho, that means height सबकी सेम राइज होगी। अब सेम हाइट की वजह से ये हमारे पास डेटा तो आ गया। अब यहाँ पर देखिए बच्चे क्या क्या दे रखा है हमें, rho one, rho two, rho three.
तो जिसका रो ज़्यादा होगा उसके लिए कॉस थीटा को भी ज़्यादा होना पड़ेगा, तभी तो रेशियो सेम रहेगा। ठीक है, रेशियो सेम रखना है आपको, तो डिनोमिनेटर बढ़ाओगे तो उसको भी बढ़ना पड़ेगा, तो कॉस थीटा को ज़्यादा होने के लिए एंगल को कम होना पड़ेगा, तो थीटा वन शुड बी लेस, तो थीटा वन सबसे कम होगा बच्चे, और जीरो से पाई बाई टू के बीच में वैल्यूज होंगी हमारे पास, क्योंकि यहाँ पर जो लिक्विड है वो राइज हो रहा है। क्लियर है क्या? तो एक्यूट एंगल में आएगा हमारे पास, तो आंसर हो गया बी। कोई भी दर्द गिला शिकवा, एक्यूट एंगल होने पड़ेंगे क्योंकि राइज हो रहा है। अगर कैपिलरी के अंदर फॉल होता तो ऑब्ट्यूज एंगल होते, और थीटा वन सबसे कम होगा, then theta two, then theta three, density के हिसाब से। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमसे, water rises to the height h in the capillary tube. If the length of the capillary tube above the surface of the water is made less than h, then क्या होगा? मतलब height of capillary tube is insufficient, insufficient height of a capillary tube, तो क्या होगा वहां पे हाईएस्ट पॉइंट पे, बता सकते हैं आप लोग? तो अगर आपकी ट्यूब की हाइट ही इनसफिशियंट है, तो आपको ये क्लास में पढ़ा रखा है बच्चे, लिक्विड तो ऊपर तक ही राइज होगा, वहां पे उसका कॉन्टैक्ट एंगल चेंज हो जाता है। ठीक है, लिक्विड तो ऊपर तक ही राइज होगा, तो water rise up to the point, water rise up to a point a little below, नहीं लिटिल बिलो नहीं होगा, water does not rise at all, नहीं, water rise up to the tip and then start overflow, overflow नहीं होगा, फाउंटेन नहीं बन जाएगा वहाँ से, ऐसे फिर एनर्जी की समस्या खत्म हो जाएगी दुनिया में से, सिर्फ वो डुबा दिया हमने और फाउंटेन मिल गया हमें, फिर क्या टेंशन है वाटर वाटर लगाने की। ठीक है, ऐसा नहीं होगा। Water rise up to the top capillary tube and stay there without overflowing, D option बिल्कुल सही है। यहाँ पे ऊपर क्या होता है, कॉन्टैक्ट एंगल चेंज हो जाता है, अधेसिव फोर्स कम हो जाती है, जो हाईएस्ट टॉप पॉइंट पे पार्टिकल्स होते हैं उनके लिए अधेसिव फोर्स कम हो जाती है। ये रीज़न आपको क्लास में समझा रखा है बच्चे हम लोगों ने। तो यहाँ पर क्या होगा, कॉन्टैक्ट एंगल चेंज हो जाएगा और वाटर वहीं के वहीं रह जाएगा, ओवरफ्लो नहीं करता। Next question, a certain number of the spherical drop of the liquid of radius r coalesces to form a single drop of the radius capital R and the volume V. If T is the surface tension of the liquid, then energy बतानी है कितनी रिलीज होगी। तो R है कितनी है ये नहीं बता रहा, लेट से n drops थी, सर्टेन नंबर ऑफ ड्रॉप्स, तो n four by three pi r cube is equals to four upon three pi capital R cube. यहाँ से आप n देखोगे r cube by small r cube आ गया। एक बार क्वेश्चन आप देख लो, सही कर लो, मतलब सॉल्व कर लो।
अब उसने हमें बोल रखा है कि वॉल्यूम वी दे रखी है, तो V is equal to four upon three pi R cube होगा। This is first equation, this is second equation. अब वो हमसे कह रहा है यहाँ पर if T is the surface tension of the liquid, तो कितनी एनर्जी रिलीज होगी। तो पहले कितनी एनर्जी होगी हम बता सकते हैं। आप देखो surface tension T into area, that is the surface energy जो इनिशियली थी। इनिशियली सरफेस एनर्जी कितनी होगी, four pi R square into N, drops थी ना, ठीक है। फाइनली कितना हो जाएगा, T into four pi capital R square. This is a energy released, ठीक है। तो यहाँ सरफेस टेंशन कॉमन ले लिया हमने, चेंज इन एरिया निकाल देते हैं। Change in area that's all, that means four pi भी कॉमन ले लिया जाए तो N R square minus R square, this will be the answer. अब यहाँ पे क्या है ना, आ, हमें क्या किसके फॉर्म में देना है, वी के फॉर्म में हमें आंसर देना है। एन रिप्लेस कर दो जस्ट आप, तो एन को रिप्लेस करना है हमें, तो एन की वैल्यू कितनी है, R cube by small R cube. यहाँ पे देखो अगर आप आर क्यूब की वैल्यू निकाल के ऊपर की तरफ पुट कर दो तो एन की वैल्यू मिल जाएगी आपको वी के टर्म्स में, उसको पुट कर दो, दैट्स ऑल। देखिए ये हो गया T into four pi, N को अगर मैंने लिख दिया R cube upon R cube R square minus R square, तो यहाँ से देखो इससे एक तीन बार ये कट गया, ठीक है। तो हमारे पास बचा net T into four pi R cube by R minus R square. अगर इसमें से कॉमन ले लूँ मैं R cube, R cube common ले लेंगे तो क्या बचेगा बच्चे, आर क्यूब कॉमन ले लेंगे तो ये बच जाएगा, इधर लिख देता हूँ मैं T four pi R cube, ये हम बचेगा वन बाई आर, यहाँ बचेगा माइनस वन बाई आर, ठीक है। और ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई करा दो तो ये जो क्वांटिटी है वी बन जाएगा, तो आंसर हो जाएगा three T V into one by R minus one by capital R, तो three T V, this will be the answer. C option will be correct, C option will be correct. तो चेंज इन एरिया निकालना था, दैट्स ऑल। और यहाँ पे एन को रिप्लेस करना है, तो यहाँ पर आप एन की वैल्यू मत निकालो, इस फर्स्ट इक्वेशन से एन की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो। ये कैपिटल आर और स्मॉल आर दोनों ही दे रखा था ना, तो इसलिए मैंने कहा यहाँ पे वी के टर्म्स में मत निकालो, वी के टर्म्स में निकाल के पुट करते तो भी आंसर डायरेक्ट आ जाता हमारे पास, बट हमने एन की ये वाली फॉर्म पुट कर दी यहाँ पर सीधा सीधा, और फिर उसको रीअरेंज कर लिया, और वी के टर्म्स में इंट्रोड्यूस करने के लिए हमने आर क्यूब को बाहर निकाल लिया, तो four upon three pi R cube हमारे पास वी के बराबर है, तो यहाँ पर सीधे सीधे फॉर्म बन गया, आंसर आ गया।
समझ गए? एक बार आप दोबारा देख सकते हैं इसको। आगे बढ़ रहा हूं मैं। The wettability of the surface by the liquid depends primarily on the wetting. Wetting किससे डिफाइन करते हैं बच्चे हम? कॉन्टैक्ट एंगल पर। This is theta acute, that means not wetting, और यहाँ पर ऑब्ट्यूज, दैट इज वेटिंग। तो ये कॉन्टैक्ट एंगल पर डिपेंड करता है सीधा सीधा। Depends on the contact angle between the surface and the liquid. B will be the answer. Clear है? नेक्स्ट, तो इस सेशन को ज़रूर लाइक करें बच्चे, यहाँ तक देख लिया आपने तो शेयर करें दोस्तों के साथ। Anand Mani Telegram Channel पर ज़रूर ज्वाइन कर लें बच्चे, ठीक है। कमेंट करिए, अच्छे अच्छे कमेंट। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।